हेलो स्टूडेंट्स, पिछले वीडियो में हमने जो वास्तविक संख्याएं होती हैं उनके ऊपर जो घातांक नियम लगते हैं उनके बारे में अपन ने पढ़ा था और इस वीडियो में अपन उनसे जुड़े हुए कुछ क्वेश्चंस करेंगे जो प्रश्नावली 1.6 में दिए गए हैं। तो शुरुआत करते हैं। प्रश्नावली 1.6, 1.6 का पहला क्वेश्चन है, ज्ञात कीजिए चौंसठ की घात है एक बटा दो। तो चौंसठ की घात एक बटा दो है, इसका मतलब ये हो गया कि भाई चौंसठ के अपन को दो टुकड़े करने हैं, दोनों बराबर होने चाहिए। जैसे चौंसठ को अपन दो बराबर भागों में बांटे तो कितने होंगे, आठ इंटू आठ, तो ये क्या हो गया आठ इंटू आठ की घात एक बटा दो। तो इसको अपन ने दो टुकड़ों में बांट लिया समान टुकड़ों में, तो इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा आठ। अब है बत्तीस की घात एक बटा पाँच, यानी बत्तीस को अपन पांच समान टुकड़ों में बांटेंगे। तो बत्तीस को पांच समान टुकड़ों में बांटेंगे तो कैसे लिख सकते हैं अपन, दो इंटू दो इंटू दो इंटू दो इंटू दो, एक बटा पाँच, यानी दो और दो चार, दो को दो से गुणा किया चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह दूना बत्तीस। तो दो को अपन ने पाँच बार लिख दिया तो बत्तीस हो गया, यानी बत्तीस को अपन ने पाँच समान टुकड़ों में लिख दिया। अब तो एक बटा पाँच था तो बत्तीस का एक बटा पाँच क्या होगा, दो, तो इसका आंसर हो जाएगा दो। अब एक सौ पच्चीस की घात है एक बटा तीन, यानी एक सौ पच्चीस को अपन को समान तीन भागों में बांटना है। तो समान तीन भागों में बांटेंगे तो अपन लिख देंगे पाँच गुणा पाँच गुणा पाँच, तो पाँच को पाँच से गुणा किया पच्चीस, पच्चीस को पाँच से गुणा करेंगे तो एक सौ पच्चीस, इसकी घात हो गई एक बटा पाँच। ठीक है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, पाँच। क्वेश्चन नंबर दो करते हैं। क्वेश्चन नंबर दो है, ज्ञात कीजिए। पहला सवाल है नौ की घात है तीन बटा दो, यानी नौ को अपन क्या करेंगे, दो समान टुकड़ों में बांटेंगे पहले। तो अपन ऐसे लिख सकते हैं तीन गुणा तीन, तो हो जाएगा तीन बटा दो। तो तीन मतलब नौ को अपन ने दो समान टुकड़ों में बांट लिया, यानी क्या हो गया, ये नीचे वाला दो हट जाएगा, यानी ये हो जाएगा तीन की घात, नीचे का दो हटेगा तो तीन, यानी इसका आंसर हो जाएगा तीन की घात तीन करेंगे तो हो जाएगा आंसर सत्ताईस। ठीक है, सत्ताईस किससे आए, तीन को तीन बार गुणा करेंगे अपन, तीन इंटू तीन इंटू तीन, तो तीन तिया नौ, नौ तिया सत्ताईस। ठीक है, अगला प्रश्न है बत्तीस की घात है दो बटा पाँच, तो बत्तीस को अपन समान पांच टुकड़ों में बांटेंगे तो क्या हो जाएगा, दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो, इसकी घात हो जाएगी दो बटे पाँच।
तब ये पाँच हट जाएगा, अपन ने समान पाँच भागों में बांट लिया इसलिए तो ये हो जाएगा दो की घात दो, तो आंसर हो जाएगा चार। दो को दो से गुणा करेंगे तो मतलब दो को दो बार गुणा करेंगे तो चार आएगा। सोलह की घात है तीन बटा चार, तो सोलह को अपन समान चार भागों में लिखेंगे तो कितना होगा, दो इंटू दो इंटू दो इंटू दो, इसकी घात हो जाएगी तीन बटा चार। तो अपन ने सोलह को चार समान भागों में बांट दिया तो क्या है अपने पास दो, तो दो अंदर आ जाएगा और चार हट जाएगा, ऊपर रह जाएगा तीन। तो दो की घात तीन, दो इंटू दो इंटू दो यानी दो दूनी चार, चार दूनी आठ, तो इसका आंसर आया आठ। क्वेश्चन नंबर चार है अपने पास एक सौ पच्चीस की घात माइनस एक बटा तीन, तो एक सौ पच्चीस को अपन तीन समान टुकड़ों में बांटेंगे तो कितना होगा, पाँच इंटू पाँच इंटू पाँच, और इसकी घात हो जाएगी माइनस एक बटा तीन। तो अपन इसको ऐसे लिख सकते हैं, अपन इन सभी सवालों को इस तरीके से लिख सकते थे, जैसे ये यहाँ पर है दो की घात पाँच, तो मैं जैसे इसको ऐसे ना करके ऐसे भी कर सकता हूँ, ये दो की घात पाँच अंदर हो गई और बाहर है दो की घात पाँच, वो दो बटा पाँच इसकी घात, तो आगे क्या हो जाएगा, ये पाँच इस पाँच से कैंसिल हो जाएगा, मतलब पाँच का भाग पाँच में चला गया तो दो की घात दो ही बची, तब जाके चार आ गया। तो अपन इसको इस तरीके से भी कर सकते हैं। तो पाँच इंटू पाँच इंटू पाँच कितना हुआ, एक सौ पच्चीस, तो एक सौ पच्चीस को अपन ने तीन समान टुकड़ों में विभाजित कर लिया, बांट लिया, तो हो जाएगा पाँच की घात तीन और बाहर हो जाएगा माइनस एक बटा तीन। तो पाँच की घात तीन यहाँ पे तीन बटा, जैसे अपन इसको लिखें ढंग से लिखे तो तीन बटा एक होगा, यहाँ पे गुणा होगा माइनस एक बटा तीन से, तो दो अलग अलग घातें हो गई इनकी, तो इस तीन का भाग इस तीन में एक बार चल जाएगा, तो पाँच की घात हो जाएगी माइनस एक, तो इसका आंसर हो जाएगा पाँच की घात माइनस एक, या फिर अपन इसको लिख सकते हैं पाँच बटा एक की घात माइनस एक होगा, तो ये प्लस में चल जाएगा एक बटा पाँच की घात प्लस का एक हो जाएगा। फिर क्वेश्चन नंबर तीन, सरल कीजिए। तो इनको अपन को सरल रूप में हल करके लिखना है। तो पहला सवाल करके देखते हैं, जैसे ये है दो की घात दो बटा तीन गुणा दो की घात एक बटा पाँच। जब संख्या समान है और घात अलग अलग है तो अपन ने नियम पढ़ा था कि घात क्या हो जाती है, जुड़ जाती है। जब संख्या समान हो और दोनों संख्याएं गुणा में है और घात अलग अलग है ना, तो इनकी क्या हो जाती है, ये जो घात होती है वो जुड़ जाती है। तो अपन आगे हल करेंगे इनको, तो इनका लस आएगा पंद्रह, तीन और पाँच का लस है पंद्रह, तीन का भाग पंद्रह में पाँच बार गया, पाँच को दो से गुणा किया दस, प्लस पाँच का भाग पंद्रह में तीन बार गया, तीन को एक से गुणा किया तीन, तो दो की घात दस और तीन तेरह बटे पंद्रह, दो की घात तेरह बटे पंद्रह। ये पहला क्वेश्चन इस तरीके से होगा। दूसरा प्रश्न है एक बटा तीन की घात तीन इसकी बाहर घात है सात, तो इसको अपन आगे हल करेंगे। तो जब अंदर ब्रैकेट के अंदर भी घात है और बाहर भी घात है तो घात मल्टीप्लाई हो जाती है, तो एक की घात सात हो जाएगी, ब्रैकेट ओपन करेंगे अपन तो, और तीन की घात तीन गुणा सात ये हो जाएगा। तो एक की घात सात का मतलब तो एक ही होगा, एक को कितनी बार गुणा करो एक ही आएगा। तो तीन की घात सात, तीन की घात तीन इंटू सात करेंगे अपन तो तीन की घात हो जाएगी इक्कीस, और अपन इसको आगे हल करेंगे तो ये जो घात नीचे बटा इक्कीस प्लस में है तो इस, इसको उल्टा करेंगे तो अपने पास हो जाएगी तीन की घात माइनस इक्कीस। क्वेश्चन नंबर तीन है, ग्यारह की घात एक बटा दो भाग ग्यारह की घात एक बटा चार। जब अपन ने देखा है पहले, जब अपन ने घातांक नियम पढ़े थे तब अपन ने पढ़ा था कि भाई संख्या समान है और घात अलग अलग है और भाग में है, तब क्या होता है घात घट जाती है, यानी ग्यारह की घात एक बटा दो माइनस एक बटा चार। तो इसको आगे हल करेंगे अपन तो इन दोनों का लस आ जाएगा चार, दो का भाग चार में, दो का भाग चार में दो बार गया, दो को एक से गुणा किया दो माइनस चार का भाग चार में एक बार गया, एक को एक से गुणा किया एक, तो इसका आंसर हो जाएगा ग्यारह की घात एक बटा चार। ठीक है, चौथा है अपने पास क्वेश्चन, सात की घात एक बटा दो गुणा आठ की घात एक बटा दो। ये सर्वसमिका होगी। इसमें जो घातांक नियम लगेगा वो ऐसा लगेगा कि जब संख्या अलग अलग है और घात समान है तो दोनों संख्याएं आपस में गुणा हो जाएगी और दोनों की घात बाहर एक बार ही लिखेंगे अपन, यानी सात गुणा आठ और बाहर इनकी घात लिख देंगे अपन एक बटा दो। तो सात को आठ से गुणा करेंगे तो कितना होगा छप्पन, और बाहर घात हो जाएगी इनकी एक बटा दो। तो इस तरीके से अपन घातांक नियमों का यूज़ करके सवालों को आसान तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स आज ये प्रश्नावली समाप्त होती है। प्रश्नावली एक, आ, प्रश्नावली एक का नाम था, अपन ने पढ़ा था संख्या पद्धति। तो संख्या पद्धति से जुड़े हुए जितने भी सवाल थे अपन ने समझ लिए, कर लिए, और उनके कुछ नियम भी अपन ने पढ़े, कुछ सर्वसमिकाएँ पढ़ी, और जो वास्तविक संख्याओं में अपन ने परिमेय और अपरिमेय संख्याओं के बारे में भी पढ़ा, उन पे जो संक्रियाएं यानी ऑपरेशंस लागू होते हैं प्लस माइनस गुणा भाग के जो भी अपन ने उनके बारे में पढ़ा है। तो अगले वीडियो में अपन इसके कुछ सारांश के बारे में पढ़ेंगे, देखेंगे कि भाई इसमें कौन कौन सी चीज़ें अपन ने पढ़ी है, कौन कौन से टॉपिक अपन ने कवर कर लिए, एक बार उनको अच्छे तरीके से नॉर्मल तरीके रिवाइज करके देखेंगे एक बार।